हेलो एवरिवन, वेलकम वन सकेंड, आज की हमारी इस वीडियो हम करने वाले हैं कि कोई AP के end term हम कैसे find out कर सकते हैं So without wasting our time, let's start हम एक example से समझेंगे और example का यूज़ करके हम पहुंचेंगे कि end term कोई AP की कैसे find out कर तो उसका formula क्या रहेगा तो आईए start करते हैं माल लिजिए आपकी job लगी कहीं पर आपकी जो first month की salary है, first month की job की salary है, वो है 8000 rupees Okay, 8000 rupees, salary of first month and second month की job की salary है, वो है with an increment of 500 rupees, 8500 and third month you will get 9000, means 500 का increment है वो हर एक month में, हर एक महीन में आपको मिल रहा है and so on, ऐसे चलता रहेगा तो देखिए, यह AP बन रही है या नहीं पहले हो था हम यह देखना है यह मैंने पिछली वीडियो में discuss कर लिया कि कौन से series AP बनेगी, कौन से series AP नहीं बनेगी हम सभी को पता है कि AP वो series होगी जिनकी सारी terms में, मतलब कोई भी दो successive term का difference रहेगा वो हर एक case में equal होगा for example, in this case, अगर first हम देखेंगे, यहाँ पर first term हमारा कौन से रहेगी, देखिए 8000 रहेगी, second term हमारे पास कौन से रहेगी, 80, 500 then third term, 9000 and so on ऐसे, तो इसके बीच को difference जो है यह 500, इंक्रीमेंट है यह, यह सभी में सेम है, इसका मतलब के this series is forming an AP अब देखें, अगर आपको fourth और fifth month तक पूछा जाए तो आप easily find out कर लेंगे, इसमें 500, 500 एड़ करके but अगर आपसे पूछा जाए, that what will be the salary of Amit, what will be the salary of Amit after 20 months तो 20 months का आप ऐसे थोड़ी add करके लेके चलेंगे, वो बहुत lengthy हो जाएगा, तो ऐसे आप find out नहीं कर पाएंगे तो उसके लिए हम एक formula बानाते है, formula किससे मनेगा, जो हमारी series है, यह हमें formula देगी, देखे first term हमें के बाता है कि A से denote होती है, तो first term हम यहां पे लिख सकते है, तो first term equals to A, मतलब जो 8000 वो होगे हमारी first term, अब देखे, second term होगी, second term होगे हमारी प्रजेंट करते है, A2 से, अब second term कैसे आएगी A plus D, कि जो increment है 500, वो हमें इसमें add कर दिया हमने, तो यहां पे 8000 प्लस 500 आया, अब third month की salary होगे, means third term, जो 9000 आई, यह कैसे आएगी देखे, A, A means जो basic salary थी, उसके starting salary, 8000, प्लस, अब उसमें कितना plus हो रहा है, 2D, 2D means एक increment ही है, और एक second month को जो increment होगा, यह तो देखे, first month में increment हुआ, जो second month की salary मिलेगा उसमें, फिर जो second time जो increment होगा, वो भी 500 तो इसमें आएगा, एक pattern बन रहा है, देखे, pattern क्या बन रहा है, अगर second term हमने find out करनी है, तो A plus 1D हमने add किया हो रहे है, यहाँ पर थर्ड term हमने find out करनी है, तो हमने add किया 2D, अगर fourth term हमने find out करनी होती है, तो हमें कितना add करना बढ़ता, A plus 3D, मतलब यह जो increment है, यह आपके बार तीन बार कितना हो जाएगा, 8000 plus 3 into D, D is 500, ठीक है, 500 हम use कर, यहाँ पर common difference, increment जो है, तो यहाँ पर आएगा 8000 plus 1500, यह आजाएगा 9500, यह 9500, अगर हम ऐसे find out करते, plus 500 करके तो भी हमारे पास कितना आता, यह आगा दिखे, तो fourth term हम ऐसे find out कर सकते हो, तो यहाँ से हमारा formula बनेगा, अब यहाँ पर माल ली, जहाँ हमें nth term find out करनी है, nth term, तो अब की बार क्या लिखेंगे, a plus, यहाँ पर हम, अब देखे, यहाँ fourth हमने 3 लिख, देख, कैसे लिखा था वो, means 4 minus 1 करके हमने यहाँ लिखा था, ठीक है, यह जो a fourth हमने कैसे लिखा था, a plus 4 minus 1 into D, यह जो third term है, third term हम ने कैसे लिखी थी, third term हमने लिखी थी, a 3 equals to a plus, in bracket 3 minus 1 into D, यह जो यहाँ 3 है, इस में से 1 minus करका हम यहाँ लिखते हैं, तो जब nth term हम find out करेंगे, then we can write it as a plus n minus 1 into D, ठीक है, तो हम इसको कैसे लिखेंगे, a plus n minus 1 into D, यह जो हमारा रहेगा, this is the formula of finding out the nth term of an AP, यह आप लोगों को ध्यान रखना है, समझेंगे कैसे कि nth term कोई भी AP का, यहाँ से हम कोई भी AP का nth term find out कर सकते हैं, where a is its first term, first term of the AP, d is the common difference, आप सभी को पता है ओल्रेडी कि a और d क्या होता है, और जो n है, यह nth term यहाँ पे होगी nth term, और यह होगी total number of, n means number of terms, जो हमें find out करना है, वो nth term ह हो गई है, अब इस formula के use करते हैं, हम कोई question लेके, use कैसे करेंगे, देखिए, question number one मान के चलिए, यहाँ पे, कहा होगी के, find the 10th term of an AP, that is 2712 and so on, तो यह हमारे पास question है, इसमें already mentioned है कि यह AP है एक, अब AP है, तो इसकी हम 10th term कैसे find out कर सकते हैं, ठीक है, तो 10th term find out करने के लिए हमें formula पता होना चाहिए, हमें find out करना है 10th term, 10th term को हम A10 लिख सकते हैं, ठीक है, A10 हमने लिख लिया, तो A10 find out करने के लिए हमें क्या चाहिए, देखिए, मैंने क्या बताया था, कि nth term find out करने का formula होता है, हमारा होता है, a plus n minus 1 into d, so 10th term find out करने का क्या होगा, replace n by 10, तो यहाँ पे भी हम 10 minus 1 into d लिख देंगे, this will be equals to a plus 9d, तो a 10 आपके किसके एकोल हो जागा, a plus 9d, तो यहाँ पे a चाहिए, हमें और d चाहिए, ठीक है, तो a 10 के लिए क्या क्या चाहिए, a, और a हमारे पास given already the first term, first term of the a p, आजाएगा 2, then d, common difference, common difference कैसे find out करते हैं, second term minus first term, second term is 7 minus 2 equals to 5, हमारे पास a बी आचुगा और d बी आचुगा, तो इससे हम find out करते हैं, so a 10 equals to a plus 10 minus 1 into d, which gives us a plus 9d, then put the value of a and d, a is 2 plus 9 into 5, then 2 plus 45, which gives us 47, so 10th term of this a p will be 47, आपको direct find out करने के जोरूत नहीं है, ऐसे add करके, आप इस formula से easily find out कर सकते हैं, 10th term के यहाँ पे हम 100th term भी find out कर सकते हैं, easily, with the help of this formula, तो यह था हमारा formula, जो main concept में आपको आज समझाने के कोशिश कर रहा था, वो यह है, कोई भी term आपको दी होगी, कोई भी a p दी होगी, उसके हम कोई भी term find out कर सकते हैं, easily, यह formula को use करके, ठीक है, आप देखिए, इसमें यहाँ पे तो क्या है, कि हमें term find out करनी थी, अब अगर हमें term दी हुई होगी, तो हमें a और d में से कोई चीज find out करनी कैसे होगी, बहुत interesting chapter है, तो इसमें आपको देख लेना है कि क्या दिया हुआ है, और हमें क्या find out करना है, हमें a p यहाँ पे given है, तो a p पहले हमें यहाँ लिख लेते हैं, 21, 18, 15 and so on, अब इस a p में से हम क्या-क्या find out कर सकते हैं, देखिए, first time रहेगी हमारे हो जाएगी a, ठीक है, तो हम यहाँ पे लिख लेंगे a equals to 21, यह a1 भी आप लिख सकते हैं, उसके बाद में आपका d आएगा, d कैसे find out कर सकते हैं, a2 minus a1, a2 is 18, तो 18 minus 21 आपके बास हो जाएगा minus 3, मैंने बताया था कि common difference जो होगा, that can be negative, positive and 0 also, ठीक है, तो common difference का यह मत समझना कि negative नहीं होगा, 21 minus 18 नहीं करेंगे, आप 18 minus 21 करेंगे, means जो बाद वारी जो term रहेगी, उसमें हमें previous term minus करनी है, ठीक है, ऐसे हम ने कर लिए find out d, अब देखिए which term of the ap, question लोग अच्छे समझेंगे, which term of this ap is minus 81, तो हमें term already दे हुई है, an equals to minus 81, तो यह कौन सी term होगी 81, minus 81, यह हमें इसका find out करना है, तो अब की बार an already given है, so an किसका, क्या formula क्या होता, an का, a plus n minus 1 into d, तो अब की बार देखिए, an is given, a is given and d is given, we have to find out this n, we have to find out the value of n, तो n की value कैसे find out करेंगे, जो बाकी values हैं, वो सारी values इसमें रख देंगे, an is minus 81, a is 21, then plus n minus 1 into minus 3, d की value हमने रख दिया हाँ पर minus 3, इसको आप solve कर लेंगे, यह जो 21 इसको इस सेट में जब लेके आएंगे, तो minus 81 minus 21 equals to n minus 1 into minus 3, यह minus 3 multiplication में n minus 1 के, यहाँ पर जब इसको solve करेंगे, तो कितना आएगा, यह 10, 2 equals to n minus 1 into minus 3, minus 3 is in multiplication, ध्यान रहे हैं, यहाँ पर minus 3 नहीं है, उस सेट ले जागे plus 3 कर देंगे, ऐसा नहीं करना है, अब यह जो minus 3 है, multiplication में है, इस सेट में हैगा, तो division में हो जाएगा, तो minus 102 by minus 3 equals to n minus 1, minus से minus cancel out and 3 से जब इसको cancel out करेंगे, तो 3 1s are 3, और यहाँ पर आजएगा, 3, 3s are 9 and 3, 4s are 12, तो यह आएगा, आपके पास n minus 1 equals to 34, then n equals to 34 plus 1, which gives us n equals to 35, तो ऐसे आप n की value find out कर लेंगे, तो हम क्या कहेंगे, कि जो minus 81 है, it is the 35th term, okay, so minus 81 is the 35th term of this given AP, तीक है, यह हुआ हमारा जो first part है इसका वो, आप देखें क्या का हुआ है next में, कि क्या कोई term इसकी 0 है, इस AP की, इस AP की term 0 हो सकती है, वो कैसे find out करेंगे, वो भी हम ऐसे find out करेंगे कि an, क्या इसका 0 हो सकता है कभी, when a equals to, a क्या है 21, और d क्या है minus 3, ठीक है, a 21 और d minus 3 है, तो क्या an 0 हो सकता है, तो यहाँ भी हम वो ही formula पूट कर लेंगे, an equals to, sorry, an equals to a plus n minus 1 into d, सारी values पूट करेंगे, तो यहाँ पे 0 आएगा, a equals to 21 plus n minus 1 into minus 3, इसको solve कर लीजे, minus 21 हो गई, इस set आएगा तो, then, equals to n minus 1 into minus 3, यह cancel out हो जाएगा, ठीक है, यह minus minus plus हो जाएगा, मतलब, जब 21 by 3 आएगा, तो यह आएगा n minus 1, and which gives us, n minus 1 equals to 3, 7, 0, 21, so n equals to आजाएगा, आपके पास 8, so, 8th term है, जो 0 होगा, वो 8th term होगा, हम यहाँ पे लिख देंगे, so, the 8th term is 0, यहाँ अगर मालीज यहाँ पे fraction में आ जाता है, आपके पास आ जाता है, 8 by 3, n equals to 8 by 3, तो n यहाँ पे term है, term का मतलब है, यह तो second term होगा, third term होगा, अब यह कोई term थोड़ी होती है, fraction में अगर आ गया कोई term, तो term fraction में नहीं हो सकती है, आपको ध्यान रखनी है, term अगर आएगा, तो वो एक whole number होगा, ठीक है, natural number होना चाहिए, first, second, third, यह 50th, 38th, ऐसे आएगी हो, complete number होना चाहिए, fraction में नहीं होना चाहिए, अगर term पूछा कि कौन सी term है, तो वहाँ पे, and हमेशा complete number आएगा, 8 तो 8 term हो गया, उपर देखे, 35 तो 35th term हो गया, ठीक है, आप देखे, एक और question देखते हैं, question हमारा next क्या रहेगा, find the 31st term of an AP, whose 11th term is 38, and the 16th term is 73, this is our question, अब इसको सोल कैसे करेंगे, मैंने बताया आपको, कि question जो दिया हुआ होगा, उसमें क्या दिया है, और क्या find out करना है, यह आप लोगों को पहले देख लेना है, तो यहाँ पे, आपको find out करना है, 31st term, 31st term को हम ऐसे लिख सकते ही, 31, 31, ठीक है, whose 11th term is 38, 11th term is given, means a 11 equals to 38, and 16th term is, 16th means a 16 equals to 73, यह हमें दिया हुआ है, a 11th term और 16th term और हमें find out करना है, 31st term, अब 31st term find out करना के लिए, हमें क्या क्या चाहिए हो, आप देख लीजिए, 31st term कैसे find out करते हैं, a plus 31 minus 1 into d, means 31st term equals to a plus 30d, अगर हमारे पास इस a और d के value आ जाएगे, तो हम 31st term easily find out कर सकते हैं, तो यह जो a और d की value हैं, यह हम इन दोनों equation से, मतलब यह जो d हुई हैं, दोनों terms, यहाँ से हम यह value find out करना ही पड़ेगी, कैसे, अब यह 11th term इसका क्या मतलब होगा, दीखे, 11th term का मतलब है कि, a plus 11 minus 1 into d equals to 38, हम इसको लिख सकते, a plus 10d equals to 38, अब आप जैसे करने लग गए आप, तो यहाँ पे आप direct भी लिख सकते हैं, 11th term है, तो यहाँ पे एक subject करके लिखे लेंगे 10d, यहाँ पे जैसे 16th term है, तो इसको आप लिख लेंगे direct, a plus 15d equals to 73, तो यह हमारे पास बनेगे तो equation, यह first equation यह बनेगी, second equation, इन दोनों को हमें solve कर लेना है, यहाँ पे देखिए, linear equation in two variable हैं यह दोनों equation, तो इसको आप कोन से method से आप solve करना चाहेंगे, उससे आप कर लेंगे, हम यहाँ पे करेंगे, eliminator method से, तो elimination से जब करेंगे, simple subject कर लीजे सी subtracting equation, 2 from 1, तो यहाँ पे कर लेंगे, 2 from 1 करेंगे, means 1 minus 2 करना पड़ेगा, so a plus 10d equals to 38, and a plus 15d equals to 73, sign will change, तो a से cancel out हो जागे, और यहाँ पे आपका बज़ेगा, minus 5d, यह जब आप subtraction करेंगे, तो plus 38 और minus 73 है, अब कितना बज़ेगा आपके पास, 35 बटी रहेगा, minus का, ठीक आपको ध्यान रखना है, आप ऐसे subtraction कर सकते हैं, 73 में ज़े 38 minus करेंगे, तो कितना बज़ेगा, 5, और यहाँ पे 6 minus 3 आएगा, 3, तो sign रहेगा, greater number का, greater number is, 73, so minus 35, minus से minus cancel out हो जाएगा, यहाँ पे दोनों साइड है, तो d किसकी equal आजाएगा, 35 by 5, means 7, so d के value हमारे पास आई 7, अब d के value जो 7 आ चुके हमारे पास, तो इन में कोई भी equation में रखके, हम a की value find out कर लेंगे, so a plus 10d equals to 38, then a plus 10 into 7 equals to 38, तो a की value क्या आ जाएगी, 70 equals to 38, so a equals to 38 minus 70, अब के बार कितनी आएगी देखिए, value आ जाएगे आपकी 32, minus 32, ओके, so a की value आई, minus 32, means first term जो हमारी है, अब a की value हमारे पास आ चुकी, और d की value हमारे पास आ चुकी, दोनों value हमें चाहिए, 31st term find out करने के लिए, अब 31st term कैसे find out कर लेंगे, simple put कर देंगे value सारी, a plus 30d, a is minus 32, then plus 30 into d, d is 7, minus 32, plus 2, 1, 0, इसको जब subtraction आप करके लिखेंगे, तो यहाँ पर आजाएगा, 178, 178, इसकांसर आजाएगा, 31st term, तो यहाँ पर लिख सकते हैं, 31st term of the AP, is 178, यह जो chapter हमारा AP, बहुत interesting chapter है, अगर आप समझके करेंगे, तो आपको खुद interesting लगेगा, बहुत ज़्यादा, और अलग-अलग questions, solve करने का मन करेंगा, ठीक है, तो इस टाइब के question रहेंगे, आपके इसमें, एक और question आपको solve कर लेते हैं, बाग के question आपके लिए homework करेंगा, लास्ट question देख लेते हैं, यह question हमारे पास है, यह question हमारे पास है, that 17th term, 17th term, of an AP, exceeds, its, 10th term by 7, 10th term by 7, find the common difference, find the common difference, यह हमारा question बिल्कुल सिंपल सा, और इसकी language आप अगर समझ गयते हैं, यहाँ पर कुछ भी हो सकते हैं, question की, आपको अगर concept के लिए हैं, आपका, कि nth term कैसे find out करते हैं, common difference क्या होता हैं, first term क्या होता हैं, AP में हम, कौन-कौन से property apply कर सकते हैं, तो आप कोई भी question को easily solve कर पाएंगे, यहाँ पर कहा हो है, that 17th term of an AP exceeds its 10th term by 7, find the common difference of the AP, यह हमारा question है, तो मतलब क्या है कि जो दिया हुआ है, और जो हमें find out करना हो, हमें लिखे लेना है, 17th term of an AP exceeds its 10th term by 7, तो इसका मतलब यह है कि 17th term 10th term से कितना ज़्यादा है, 7, then we have to find out the common difference, मतलब D हमें find out करना है, अब यहाँ पर जो कहा हुआ है, 17th term और 10th term यहाँ पर दिया हुई है, तो इसका हम formula कर रिप्लेस कर लेते हैं, 17th term का क्या मतलब होता है, A plus 16D, then minus 10th term का मतलब क्या होगा, A plus 9D equals to 7, जब यह bracket जब हम open करेंगे, bracket open करेंगे तो A plus 16D minus A, minus 9D equals to 7, A से cancel out हो जाएगा, then we have 16D minus 9D equals to 7, then 7D equals to 7, and D will be equals to 7 by 7, which gives us D equals to 1, last में आप लिख सकते हैं, so common difference, common difference of the AP equals to 1, ठीक है, तो यह हो गया हमारे question complete, बाकि जो question नहीं हैंगे, exercise के आपके लिए homework है, और I hope कि आप लोगों के concept विलकुल समझ आ गया होगा, और आप वो सारी questions, interest लेके solve करेंगे, ठीक है, तो next में हम करेंगे, अब देखें, यहां पर तो हमने कर लिया, कि यह term का find out करनी, next में हमारे पास रहेगा, कि यह कोई AP दी हुए, उसकी इतने terms का sum find out करी, कितना होगा, तो वो हम करेंगे, हमारा next topic रहेगा, sum of n terms, करेंगे,